चुपके चुपके रात दिन अंसु बहाना याद है किया आपको गुलाम अली और जग्जीत सिंध्वारा गाई गई यह मशहुर गजल याद है इस गजल को महान स्वतंतरता सेनानी मौलाना हसरत मौहनी ने लिखा था दर्शकों का एक बार फिर से इस चैनल में स्वागत है इस कड़ी में हम उस स्वतंतरता सेनानी के बारे में चर्चा करेंगे जिसने इनकलाब जिन्दाबाद का नारागड़ा था साथ ही उन्होंने प्रसिद गजल चुपके चुपके रात दिन भी लिखी संभावना कम है कि लोगोंने सेद फजल उलहसन के बारे में सुना होगा लेकिन मौलाना हसरत मोहानी हर भारतिय और ब्रिटिश ने उनके बारे में सुना होगा मौलाना हसरत मोहानी का जन्म 1875 में सेयद फजल उलहसन के रूप में वर्तमान उत्तर प्रदेश के मोहन में हुआ था वे उर्दू की प्रमुख कभी थे उनका कलम नाम हसरत था और अंतिम नाम मोहनी उनके जन्मस्थान को दर्शाता है खसरत कॉलेज के दिनों से ही देश भग थे उन्होंने मुहममडन एंगलो ओरियेंटल कॉलेज में अध्यान किया जो बाद में अलीगर मुसलिम विश्व विद्याले बन गया ब्रिटिश सरकार की आलोचना के लिए उन्हें तीन मौकों पर कॉलेज से निश्कासित कर दिया गया था मोहनी ने भारतिय स्वतंत्रता के संगर्ष में भाग लिया और कई बार जेल गए उन्होंने अपनी पत्रिका उर्दू ए मुल्ला के माध्यम से ब्रिटिश विरुधी विचारों को बढ़ावा दिया उन दिनों, राजनीतिक बंदियों के साथ हाम अपराधियों जैसा व्यवहार किया जाता था और उन्हें शारीरिक्ष्रम करने के लिए मजबूर किया जाता था वह 1921 में पूर्ण स्वतंत्रता की मान करने वाले भारतिय इतिहास के पहले व्यक्ती थे मोहनी भारत के विभाजन के पक्ष में नहीं थे और उन्होंने कई बार इसका विरोध किया भारतिय स्वतंत्रता के बाद वह भारत की सम्विधान सभा के सदस्य बने जिसने भारतिय सम्विधान का मसौदा तयार किया हसरत ने न तो सरकारी भते स्विकार किये और नहीं सरकारी आवासों पर रहे, इसके बजाए वह मस्चिदों में रहे, वह साजात आंगे में संसत की यात्रा करते थे, वह एक धार्मिक अभ्यास करने वाले मुसल्मान थे और एक साधा जीवन व्यतीत करते थे, उन्होंने कई बारहज किया था, वह फ्रेन से तीसरी श्रेनी में यात्रा करना पसंद करते थे मौलाना हसरत मोहानी का निधन 13 मई 1951 को लखनों में हुआ था हसरत ने भगवान कृष्ण के बारे में भक्ती कविताएं लिखिये ही और अक्सर कृष्ण जन्माष्ट में मिनाने के लिए मतुरा जाते थे हसरत द्वारा लिखी गई कुछ प्रसिद भुस्तकी कुलियते हसरत मोहानी, शरे कलामे गालिग, नुका ते सुखान और मुशाहिदा ते जिन्दन है गुलाम अली और जगजीद सिंग द्वारा गाया गया एक बहुत लोगप्रिय गजल चुके-चुके रात दिन, उनके द्वारा लिखा गया था यह गाना हिंदी फिल्म निकाह में भी दिखाया गया था भारतिय स्वतंत्रता से नानियों का प्रसिद नारा, इनकलाब जिन्दाबाद, मुहनी द्वारा एक नौदो एक में गड़ा गया था उनके सम्मान में अलीगड मुस्लिम विशुविद्यालेय में उनके नाम पर एक छात्रावास है मुंबरा और कानपूर में उनके नाम पर एक गली का नाम रखा गया है मौलाना हसरत मौहनी अस्पताल कानपूर के चमंगंज में स्थित है मौलाना हसरत मौहनी गैलरी बिठोर संद्राहले में स्थित है कूलकाता में हसरत मोहानी मेमोरियल कल्स हाय सेकंडरी स्कूल का नाम उनके नाम पर रखा गया है